CBSE 2024 board exam पे अपीयर होने वाले क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए हो सकता है ये गुड न्यूज हो। एक बार न्यूज देखो और क्या ये आपका इंप्लीमेंट हो जाएगा, ये सारी बातें हम इस छोटे से वीडियो पे करने जा रहे हैं। CBSE board exam 2024 focus कर रहा है एमसीक्यूज, मतलब multiple choice questions class tenth and twelfth के लिए, और कहा जा रहा है हो सकता है 50% आपके जो क्वेश्चंस हैं वो कैसे हो जाए आपके कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है। अब नाउ आपके मन में सवाल आएगा, सर ये कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन होते क्या हैं? आप सबने क्लास नाइन्थ या इलेवेंथ में फेस किया होगा। कॉम्पिटेंसी का सिंपल सा मतलब होता है जो आप अपने कोर्स सिलेबस में पढ़ रहे हो उसको डेली लाइफ में एप्लीकेबल करना, उसको डेली लाइफ में यूज करना, कुछ ऐसा रिलेट करना जहां पर हम जो सीख रहे हैं उसको हम अप्लाई कर सके। क्योंकि होता क्या यार, जब से एजुकेशन सिस्टम बना है कहीं ना कहीं रोट लर्निंग के ऊपर काम किया जा रहा था। रोट लर्निंग क्या होता है, आपने रट्टा लगाया, उसके बाद आप कल एग्जाम गए, एग्जाम पे लिख के आ गए और आप पास हो गए, आपके मार्क्स आ गए। ऐसे में दिमाग में कुछ नहीं गया, उसको अप्लाई कहां करना नहीं पता। तो इसमें बात चल रही थी और यस, ऐसा करने से क्या हो जाएगा। यार देखो सिंपल सी बात है, कभी कभार होता क्या है कि जब आप पूरे साल तैयारी कर रहे होते हो, कुछ कुछ बच्चों को ना आंसर लिखने में दिक्कत हो जाती है, तो वहां पर ना चाहकर भी उनके मार्क्स कम हो जाते हैं। क्या इस बात से आप एग्री करते हो? जल्दी से मुझे कॉमेंट करके बताना। तो ऐसा मेरा भी मानना है कि आप चाहे क्लास टेंथ या ट्वेल्थ के बोर्ड्स हो, आप अपने सिलेबस को थोड़ा सा अच्छे से कराओ और एग्जाम को टफ कर दो या नहीं करो वाला आपके ऊपर है। एग्जाम को टफ करोगे बस आप कॉम्पिटेंसी क्वेश्चंस मतलब आपके एमसीक्यूज के फॉर्मेट में क्वेश्चंस को बढ़ा दो, जैसे कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में होता है। आप खुद सोचो, आप क्लास ट्वेल्थ के बाद जब एंट्रेंस एग्जाम पे बैठते हो, चाहे नीट का एग्जाम हो, चाहे आपका जेई का हो, चाहे आपका सीयूटी हो, हर जगह आपका एमसीक्यूज का वेटेज आपका ज्यादा होता है। बट हम जब क्लास टेंथ या ट्वेल्थ में होते हैं तो वहां पर जो शॉर्ट आंसर, वेरी शॉर्ट, जो लॉन्ग, उसका वेटेज ज्यादा है। तो ऐसे बच्चा कहीं ना कहीं यार मेंटली तैयार नहीं होता, इसी वजह से मैक्सिमम कॉम्पिटिटिव एग्जाम पे वो फेल हो जाता है। ये मानते हो नहीं मानते हो? तो कहीं ना कहीं यार मेरा भी मानना यही था बीइंग अ टीचर कि जो चीजें आगे आने वाली है बच्चों को वही फेस कराओ। तो अब ये कब तक ऐसा होगा वो अभी डिसाइड नहीं हुआ है, लेकिन संभावना है कि आपका जो 2024 boards है आपके यहां पर एमसीक्यूज का वेटेज बढ़ जाए in the form of competency based question. अगर ऐसा होगा दिल से मुझे बहुत खुशी होगी। और आपका क्या यहां पर ओपिनियन है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और साथ में अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर आप मुझे बताओ सीबीएसई ने अपना सिलेबस दे दिया है और सीबीएसई ने तो अपना सैंपल पेपर भी इशू कर दिया है, तो ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर सीबीएसई ने सैंपल पेपर इशू कर दिया तो उसी पैटर्न पे आएगा। हाँ, सीबीएसई ने बोल दिया कि अगर चेंजेस नहीं होंगे तो उस पैटर्न पे आएंगे जो कि सीबीएसई ने अपनी वेबसाइट पे अपलोड किए हुए हैं। लेकिन बच्चा ऐसा हो सकता है और ऐसा हुआ है लास्ट में कि आपके चीजों को चेंज किया गया है। नाउ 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 देखो यार, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन को ये तो प्रॉब्लम था कि चलो ये बढ़ने वाला है। तो अगर मैं आपसे बात करूं बच्चा और थोड़ा सा आप ऊपर जाओगे जस्ट अ सेकेंड, तो यहां पर लिखा हुआ बड़ों से the CBSE has announced changes to its Assessment scheme for the CBSE board examination और फोकस कर रहा है सिंपल सा एमसीक्यूज को बढ़ाने की बात चल रही है और साथ में शॉर्ट और लॉन्ग को घटाने की बात चल रही है। और आपको पता है यार नेक्स्ट ईयर से एनईपी नेशनल ये सबका एजुकेशन पॉलिसी हो जाएगा, तो वहां तो चीजें आपकी चेंज हो जाएगी, लेकिन 2024 में ऐसा हो सकता है। अब मैं आपको एक सोल्यूशन देके जाऊंगा। अगर आप सब क्लास टेंथ या ट्वेल्थ में हैं तो आपने करना क्या चाहिए, आपके जो कोर्स सिलेबस है उस कोर्स सिलेबस को आप मास्टर कर लो। तो ऐसे में आप अप्रैल के मंथ से ही ना, क्लास टेंथ में हो चाहे क्लास ट्वेल्थ में हो, आप अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दो। सबसे बड़ी दिक्कत तो क्या होती है, देखो अभी आप अप्रैल पे खड़े हो, आपको करते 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 मार्च में नेक्स्ट ईयर बोर्ड के एग्जाम देने हैं, हमको पता है, आपको भी पता है, लेकिन हम करते हैं यार वो एंड टाइम पे गेम खेलते हैं कि एंड टाइम पे पढ़ाई करेंगे। नहीं यार, जब तक आप सब्जेक्ट को मास्टर नहीं कर पाएंगे, सिंपल सा है। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के बोर्ड सच में बेटा अगर आपने यहां मेहनत कर ली तो आगे आने वाले सारे साल आपके अच्छे होंगे। क्लास टेंथ की बात की जाए यार, तो क्लास टेंथ के रिगार्डिंग हमने एक बैच लॉन्च किया हुआ है। अगर आप क्लास टेंथ के बच्चे हो तो बैच का नाम है तरक्की बैच। क्या क्या तरक्की बैच के अंदर वो आगे बताया हुआ है। एंड बच्चा पार्टी में आप सबको एक छोटा सा अपडेट दूंगा जो बहुत जरूरी है। फुल ईयर आप कैसे प्रिपरेशन करोगे, तो फुल ईयर के प्रिपरेशन के लिए यहां पर आप सब देख सकते हो यार, हमारे पास एक बैच है। मैं क्यों इन्फॉर्म कर रहा हूं, क्योंकि ये बैच आपका अप्रैल 20 से आने वाला है। हो सकता है ये लेक्चर आप अप्रैल 20 के बाद देख रहे हो, तो उस केस में परेशान नहीं होना है। आपको सारे लेक्चर्स जो आपके हो चुके होंगे वो रिकॉर्डेड मिल जाएंगे। ये जो आपका कोर्स है यार, इसकी फीस कितनी है सर? फीस से पहले आप एक बार एजुकेटर देखो, <clears throat> दिगराज सिंह राजपूत सर, अब मैं क्या बोलूं, ये आपको एसएसटी करवाने वाले हैं। यस संतोष भट्ट सर, अपने मुंह से अपनी तारीफ कैसे करूं, ये आपको साइंस कराएंगे। Yes Ashish Gupta sir mathematics के लिए आप देखना इनका कंटेंट। यस ये आपको कराएंगे मैथ्स। और साथ में कीर्ति शर्मा मैम, इनकी एक बार इंग्लिश क्लासेस देखना आप, आपके दिलो जहां तक इंग्लिश नहीं घुसा बेटा तो मुझे नाम संतोष नहीं बेटा, ये बहुत आपको कॉन्फिडेंट कर देंगे और कॉन्फिडेंट हो जाओगे तो आपकी जो स्पीकिंग स्किल्स है वो तो इंप्रूव होनी है, साथ में ग्रामर तो हो जाएंगे, आप मास्टर कर लोगे। तो ये सारे जो क्रिएटर्स हैं वो एक साथ अगर आपको मिल जाए तो आपको मजा आ जाएगा ना। यस, तो हमारा जो तरक्की बैच आ रहा है बच्चा, उसमें सारे एजुकेटर आपको एक साथ पढ़ाने वाले हैं। सर कितनी फीस होगी पूरे साल की? पूरे साल की बात कर रहा हूँ बच्चा मैं, थ्री थाउजेंड है। थ्री थाउजेंड तो यहाँ पर लिखा हुआ है। अगर यहाँ पर ध्यान देना बच्चा, अगर यहाँ पर आप कोड यूज करेंगे GYAANI22, ये हमारी फैमिली का कोड है। अगर आप इस कोड को यूज करते हो तो हम समझ जाएंगे कि आप संतोष भट्ट सर की क्लास से आए हो, आप संतोष भट्ट सर की साइंस को पसंद कर रहे हो, तो आप इस कोड को यूज करना, तो आपको ये कोर्स आपका टू सेवन डबल जीरो का मिल जाएगा। कैसे एनरोल करना है कोर्स में ये मैंने आगे बताया हुआ है। और ये क्लासेस बच्चा मैं डैम श्योर कह रहा हूं आपके सिलेबस के साथ साथ आपको बोर्ड की ऐसी तैयारी कराने वाली है। ये बैच पक्का कंप्लीट करने वाले हैं पूरे यूट्यूब के हिस्ट्री में। सो जल्दी से आके इसमें एनरोल करो और अगर इसको डिवाइड करोगे 12 से समझ जाओ एक महीने का कितनी फीस आपकी लगने जा रही है। तो पूरे साल भर का जो Complete Syllabus का बैच है उसको आप कैसे एनरोल करोगे, आपने करना क्या, ये जो लिंक मैंने दे रखी है ये आपको सबको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी और आपने जाना है यहां पर, यस, उस लिंक को ओपन करोगे। परफेक्ट है क्या? तो आपके पास ये तरक्की बैच आ जाएगा जो कि फुल सिलेबस का बैच है। आप इसके बारे में जानना चाहते हो तो यहाँ अबाउट पे चले जाना और कैसे आप ज्वाइन करोगे, आप ज्वाइन बैच पे क्लिक करो। यहां पर ये जो प्राइस शो होगा वो 3000 का है और ये आपका अप्रैल 20 से स्टार्ट हो रहा है। और यहां पर आपने कोड लगाना है G Y double A, just a second, ये कैप्स में होगा G Y double A N I double two. आप अप्लाई करोगे तो ये कोर्स में आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। देखो यहां पर 2700 का है, तो आप लॉगिन करके यहां से सब कुछ एनरोल कर सकते हो। और बा-, बात की जाए डिटेल्स की तो ये पूरी डिटेल्स आपको यहां मिल जाएगी इस तरीके से। डन है क्या? चलो अब जो दूसरी लिंक है, आप Unacademy के प्लेटफॉर्म मुझे फॉलो कर लो। तो इसमें क्या होगा, जितनी भी क्लासेस हम फ्री कर रहे होंगे, आ, कुछ क्लास हम फ्री भी कर रहे होते हैं बच्चा, तो ऐसे में आपने जाना है सेम वही, और यहां पर करोगे तो आपको मिल जाएगी मुझे यहां पर ये संतोष भट्ट की प्रोफाइल, और आप जाके मुझे फॉलो कर लो, जल्दी से टेन के फॉलो कर लो। तुम चाहते हो भाई की बेइज्जती हो जाए। आप स्टार्टिंग से ही ना, चाहे ऑफलाइन हो चाहे आपका ऑनलाइन हो, पढ़ाई को स्टार्ट कर दो, एक बैच में ज्वाइन हो जाओ और वो आपके टीचर्स कराते चलेंगे। तो अब ये जितनी भी ऐसी बनेगा, अगर ऐसा न्यूज होता भी है, सिंपल से आप अपने कंटेंट को चेंज मत करना। कहीं सर कंपिटेंसी है तो कंपिटेंसी पढ़ेंगे, नहीं यार, कंपिटेंसी तो बहाना है आपको इंप्रूव करने का। चीजें ये चाहे कंपिटेंसी हो चाहे लॉन्ग या शॉर्ट हो, आपको करना पड़ेगा। तो क्यों ना स्टार्ट आप अप्रैल से ही करो। तो ट्वेल्थ के बैचेस भी Unacademy के प्लेटफॉर्म पर स्टार्ट हमने कर दिया, इसीलिए यार आप बिल्कुल ही पैनिक नहीं होना। ऐसे बहुत सारे हो सकते हैं आपके अपडेट आए, बस कंक्लूजन यही है कि आपको अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर देना चाहिए। और आप क्या इस डिसीजन से हैप्पी है, जल्दी से मुझे बताओ कमेंट करके। और ऐसे और भी अपडेट्स और क्लास टेंथ के फुल कंटेंट के लिए जल्दी से वो लाल बटन दबा देना। एंड यस, जाते जाते हर बार की तरह हम सब मिलके बोलेंगे, हमारी फैमिली का टैगलाइन है, अच्छे बच्चे कैसे संतोष सर जैसे।